Hello friends, welcome to A to Z knowledge classes. आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन ज्ञात करने के लिए। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। देखिए, जैसा कि प्रश्न दिया हुआ है, एक घन का प्रत्येक किनारा पाँच मीटर है तो उसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन निकालें। तो सबसे पहले कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहाँ पर फार्मूला होता है, देखिए, घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है छः गुना भुजा का स्क्वायर। ये फार्मूला होता है घन का कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर। तो यहाँ पर छः लिखेंगे और गुना ये जो भुजा है, जहाँ पर जो प्रत्येक किनारा का है वही भुजा है, तो यहाँ पर पाँच लिखेंगे और पाँच का स्क्वायर करेंगे। तो देखिए यहाँ पर छः हो जाएगा और गुना जब पाँच का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा। तो देखिए पच्चीस से जब छः में गुना करेंगे तो यहाँ पर तीन सौ आ जाएगा। तो यहाँ पर तीन सौ मीटर स्क्वायर लिखेंगे। ये घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल आ गया। अब हमें ज्ञात करना है घन का आयतन। तो यहाँ पर लिखेंगे घन का आयतन बराबर घन के आयतन बराबर फार्मूला होता है भुजा का क्यू। ये फार्मूला होता है घन के आयतन बराबर। देखिए भुजा कितना दिया हुआ है, पाँच मीटर, तो यहाँ पर पाँच का क्यू लिखेंगे। तो देखिए जब पाँच का क्यू लिखे हैं तो इसको पाँच गुना पाँच गुना पाँच लिख सकते हैं। जब इतना पाँच गुना पाँच लिखे हैं, अब देखिए पाँच में पाँच से गुना करेंगे और फिर पाँच से गुना करेंगे तो यहाँ पर एक सौ पच्चीस आ जाएगा। तो इसको एक सौ पच्चीस मीटर क्यू लिखेंगे, ये आंसर हो जाएगा। इस तरह से घन का आयतन ज्ञात करते हैं और इस तरह से घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। चलिए इसी तरह से एक और प्रश्न को देखते हैं। देखिए इस प्रश्न में क्या दिया हुआ है, एक घन का प्रत्येक किनारा दस मीटर है तो उसका कुल पृष्ठ क्षेत्रफल और आयतन निकालें। तो इस वाले प्रश्न को भी उसी तरह से हल करेंगे। देखिए कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो सबसे पहले कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर लिखना है घन का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल बराबर घन का कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है छः गुना भुजा का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। तो देखिए यहाँ पर छः लिखेंगे और गुना भुजा कितना दिया हुआ है तो दस मीटर, तो यहाँ पर दस का स्क्वायर करेंगे। अब देखिए यहाँ पर छः लिखेंगे और गुना दस का जब स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर सौ हो जाएगा। अब इतना हो गया। अब देखिए सौ से छः में गुना करेंगे तो सौ से जब छः में गुना करेंगे तो यहाँ पर छः सौ आ जाएगा, तो इसको छः सौ मीटर स्क्वायर लिखेंगे। ये देखिए घन का कुल पृष्ठ का क्षेत्रफल हो गया। अब देखिए हमें घन का आयतन ज्ञात करना है, तो यहाँ पर लिखेंगे घन का आयतन बराबर, घन के आयतन बराबर फार्मूला होता है भुजा का क्यू। अब देखिए यहाँ पर भुजा कितना दिया हुआ है तो दस, तो यहाँ पर दस का क्यू लिखना है। अब देखिए जब दस का क्यू लिखे हैं यानी कि इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं दस गुना दस गुना दस। अब देखिए दस दस और दस को जब गुना करेंगे तो यहाँ पर एक हज़ार हो जाएगा, तो यहाँ पर एक हज़ार मीटर क्यू लिखेंगे, ये आंसर हो जाएगा। इस तरह से घन का आयतन ज्ञात करते हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और इस तरह के प्रश्नों का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।